हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Job University चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं प्रकाश और इस वीडियो में हम बात करेंगे ESIC UDC and MTS के exam के बारे में। ESIC UDC and MTS के exam में कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं है, कोई सेक्शनल टाइमिंग नहीं है, तो इस चीज का आपको भरपूर फायदा उठाना है। देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स गलती करते हैं कि एक सेक्शन अगर सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, उससे क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं, तो वो टारगेट रखते हैं कि जब तक हर क्वेश्चन इस सेक्शन का सॉल्व नहीं कर लूंगा तब तक मैं दूसरे सेक्शन में मूव नहीं करूंगा। और ये बहुत बड़ी गलती है, ये आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। दूसरी गलती जो मैक्सिमम स्टूडेंट्स करते हैं वो है कि अगर कोई क्वेश्चन उनसे सॉल्व नहीं हो रहा है तो वो ज्यादा टाइम एक क्वेश्चन पे देते हैं कि ये सॉल्व हो जाए। मतलब उन वहां पे उनका थोड़ा ईगो टाइप का हो जाता है कि ये क्वेश्चन, ये टॉपिक तो मैंने अच्छे से पढ़ा हुआ है, तो ये क्वेश्चन मुझसे क्यों नहीं सॉल्व हो रही है। तो इसलिए ये सब जो मिस्टेक्स होती है ना, इन्हीं सब चीजों के कारण सिलेक्शन रुक जाता है। तो ये गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, क्योंकि आपके पास नंबर ऑफ क्वेश्चंस बहुत है एंड टाइमिंग लिमिटेड है। 60 मिनट्स में आपको 100 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का है। तो इसलिए आपको यहाँ पे टारगेट यही रहना चाहिए कि अगर कोई एक क्वेश्चन नहीं बन रहा है तो तुरंत उसे स्किप करो, नेक्स्ट क्वेश्चन में जाओ, फिर उसे सॉल्व करो, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में जाओ। मतलब यहाँ स्पीड आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए और एक क्वेश्चन के ऊपर आपको मिनिमम टाइम देना है, मतलब जितनी जल्दी सॉल्व हो जाए उसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में जाना है। अब अगर बात करें कि यहाँ पे आप जो सेक्शनल कट ऑफ नहीं है एंड जो सेक्शनल टाइमिंग नहीं है, इसका फायदा कैसे उठा सकते हो। सेक्शनल टाइमिंग अगर नहीं है तो आपको अपना सेक्शनल टाइमिंग डिसाइड करना है कि हर सेक्शन में आपको कितना टाइम देना है। देखिए, जैसे मैं एक एग्जांपल के तौर पे आपको बता देता हूं कि रीजनिंग के लिए आप 17 टू 18 मिनट्स दे सकते हो। उसके बाद जनरल अवेयरनेस की बात करें तो इसके लिए मैक्सिमम आपको 5 मिनट्स देना है। अब जीए के लिए मैक्सिमम 5 मिनट्स मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि जीए का जो सेक्शन रहता है इसमें यह रहता है कि अगर आपने क्वेश्चन पढ़ा तुरंत आप ऑप्शन, आपने ऑप्शन देखा, अगर आपको आंसर आता है तो आप वहां टिक करोगे, क्लिक करोगे, अगर आंसर नहीं आता है तो आप स्किप करोगे। यहाँ पे मतलब कुछ सॉल्व नहीं करना है, कुछ दिमाग नहीं लगाना है, जो आपको याद आया अगर तो तुरंत आप वहां आंसर करोगे। तो इसलिए मैक्सिमम यहाँ आप 4 टू 5 मिनट्स में ना आप 25 क्वेश्चंस पढ़ के तुरंत आंसर भी कर दोगे। और यहाँ कोई तुक्केबाजी आपको नहीं करनी है, ऐसा नहीं कि जीए सेक्शन है तो आप सोचोगे कि नहीं आ रहा है फिर भी मैं मार देता हूं, तो इसके कारण अगर जितना भी मार्क्स आपका आ रहा होगा ना उसमें कुछ नेगेटिव हो जाएगा, तो ये गलती बिल्कुल नहीं करनी है। अब अगर बात करें मैथ्स सेक्शन की, तो मैथ्स के लिए मैक्सिमम आप 17 टू 18 मिनट्स दे सकते हो एंड इंग्लिश के लिए मैक्सिमम आप 13 टू 14 मिनट्स दे सकते हो। अब आप बोलोगे कि यहाँ तो 60 मिनट्स पूरे नहीं हुए, तो ऑब्वियसली 60 मिनट्स आपको पूरा टाइम नहीं दे देना है। स्टार्टिंग ये जो टाइमिंग रहेंगे ये आप अपना सेट करके, पैटर्न सेट करके आप मॉक टेस्ट दो। एंड उसके बाद जैसे ये जो मैंने टाइमिंग्स बताया इसमें होते हैं टोटल 55 मिनट्स, 55 मिनट्स या 54 मिनट्स होंगे। इसके बाद आपके पास 6 मिनट्स या 7 मिनट्स बचेंगे एंड ये जो 6 टू 7 मिनट्स आपके पास बचेंगे इसमें आपको क्या करना है कि जो क्वेश्चंस आपसे नहीं बने थे या जो क्वेश्चन आपको लेंदी लगा होगा या टफ लगा होगा उस क्वेश्चन को या आपने जो मार्क किया होगा क्वेश्चंस, उन क्वेश्चंस को आपको अटेम्प्ट करना है सारे क्वेश्चंस को। उसके बाद आपके 60 मिनट्स पूरे हो जाएंगे। तो आप इस तरह से आप मैक्सिमम क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हो। और मैंने आपको हमेशा बताया कि आपको हर दिन एक मॉक टेस्ट तो जरूर देना है, इसके अलावा हर दिन सेक्शनल टेस्ट देने हैं एंड अगर कुछ पीडीएफ्स वगैरह आपको मिल जाते हैं, ई बुक्स मिल जाती हैं, तो वो आपको डेली देना है। तो जब आप सेक्शनल टेस्ट देते हो उसमें आपको क्या होता है ना कि उसमें टाइमिंग्स रहती है। नॉर्मली अगर आप डिफरेंट वेबसाइट्स में दोगे तो उसमें टाइमर रहता है, तो वो तो आप चलो सॉल्व कर ले रहे हो, आपको पता है कि इस टाइम में मुझे इतने क्वेश्चन सॉल्व करने लेकिन जब आप ई बुक सॉल्व कर रहे हो ई बुक से क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर रहे हो प्रैक्टिस कर रहे हो, या फिर जब आप पीडीएफ वगैरह से आप जब प्रैक्टिस कर रहे हो तो उस समय आपको खुद से टाइमर लगा लेना है अपना एंड अपना टारगेट रखना है कि 15 मिनट्स का टाइमर है एंड इसमें मुझे 30 क्वेश्चंस या 35 क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। ऐसे करके आपको करना है। कुछ फ्री ई बुक्स एंड कुछ पीडीएफ्स के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई है। आप चाहो तो वहाँ से जाके प्रैक्टिस कर सकते हो। और ये सारे ओली बोर्ड के फ्री ई बुक्स हैं। इसमें बस आपको लॉग इन करना होगा एंड इसके बाद आप इसे डाउनलोड कर सकते हो। बहुत लोगों का यह सवाल रहता है कि कौन सा सेक्शन किस सेक्शन को पहले हम अटेम्प्ट करें। तो जो भी सेक्शन आपका स्ट्रांग है, उसे आपको पहले अटेम्प्ट करना है। एंड सेकंड नंबर में फिर जो सेकंड नंबर में आपका जो सेक्शन स्ट्रांग होगा, उसे आपको अटेम्प्ट करना है। अब कुछ क्वेश्चन कुछ स्टूडेंट का सवाल रहता है कि मेरा जनरल अवेयरनेस का सेक्शन बहुत स्ट्रांग है तो क्या मुझे जीए सेक्शन को सबसे पहले अटेम्प्ट करना चाहिए? तो जीए सेक्शन को आपको कभी भी गलती से भी पहले, सबसे पहले अटेम्प्ट नहीं करना है। इसका रीजन ये है कि जीए सेक्शन का जो सिलेबस है, ये बहुत बड़ा होता है, वास्ट होता है एंड इसमें जो क्वेश्चंस रहते हैं, ये अनप्रेडिक्टेबल अनप्रेडिक्टेबल होते हैं। अब उसके कारण क्या होता है ना कि हो सकता है आपने जीए सेक्शन बहुत अच्छे से किया हुआ है, करंट अफेयर्स वगैरह सब चीज आपने किया हुआ है, लेकिन क्वेश्चंस अगर वैसे आ गए जो आपको नहीं आते हैं, तो फिर वहाँ पे जब आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे ना, तो आपके माइंड में एक प्रेशर क्रिएट होने लगेगा, एग्जाम का स्ट्रेस बढ़ने लगेगा, डिमोटिवेशन थोड़ा सा आपको फील होगा कि यार इतना पढ़ के आने के बाद भी क्वेश्चंस अटेम्प्ट नहीं हो पा रहे हैं, मैं क्वेश्चंस आंसर नहीं कर पा रहा हूं। तो इसलिए ये गलती आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर आपकी सपोज अगर आपकी इंग्लिश स्ट्रांग है तो पहले आप इंग्लिश अटेम्प्ट कर लो, उसके बाद सपोज सेकंड नंबर में आप की रीजनिंग स्ट्रांग है तो आप रीजनिंग अटेम्प्ट कर लो, उसके बाद फिर आप जीए सेक्शन को अटेम्प्ट करो, या फिर आप इंग्लिश सेक्शन को, या फिर आपको जो भी सेक्शन लास्ट में बच रहा है एप्टी सेक्शन, मैथ सेक्शन, वो आप अटेम्प्ट करो। अगर सपोज कि आपकी मैथ सेक्शन स्ट्रांग है तो फिर आपको क्या करना है, पहले आप मैथ्स अटेम्प्ट कर लो, फिर आप रीजनिंग अटेम्प्ट कर लो, उसके बाद फिर आप इंग्लिश या जीए सेक्शन में आप डिसाइड करो थर्ड नंबर में किसे अटेम्प्ट करना है एंड उसे अटेम्प्ट करो। और हमेशा हमेशा अटेम्प्ट करने का यही प्रोसेस होना चाहिए कि जैसे जैसे आप अटेम्प्ट करते जा रहे हो आपका टारगेट होना चाहिए कि मुझे मैक्सिमम क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। ऐसा नहीं है कि एक सेक्शन से दूसरे सेक्शन में जाना है तो मैं पहले पूरा 25 क्वेश्चन पढ़ ले रहा हूं, देख ले रहा हूं, उसके बाद ही मैं दूसरे सेक्शन में जाऊंगा। तो टाइमिंग वाला इंप्लीमेंट करते हुए, मतलब टाइमिंग का जो मैंने लिमिट बताई है वो इंप्लीमेंट करते हुए आपको सेक्शन वाइज आगे बढ़ना है। अब जैसे बहुत लोगों का यह भी सवाल है कि यहाँ कोई सेक्शनल कट ऑफ नहीं है, तो क्या मैं ऐसा कर सकता हूं कि जैसे जीए सेक्शन मुझे टफ लगता है तो मैं जीए सेक्शन बिल्कुल भी पढ़ के ना जाऊं, जीए सेक्शन में एक भी अटेम्प्ट नहीं करूंगा, बाकी एप्टी रीजनिंग एंड इंग्लिश के मैं पूरे हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन सॉल्व कर लूंगा। तो देखिए यहाँ पे एक तो चीज ये हो जाएगी कि अगर कोई अगर आप पूरे जीए सेक्शन को इग्नोर कर देते हो, छोड़ देते हो, तो 25 क्वेश्चंस ऑलरेडी हट गए, तो आपके पास आउट ऑफ 100 क्वेश्चंस केवल 75 क्वेश्चंस बच रहे हैं। अब 75 क्वेश्चंस में आप मैक्सिमम कितना मार्क्स स्कोर कर सकते हो, 150 मार्क्स। लेकिन जनरल के लिए जो कट ऑफ जाता है प्रीलिम्स में वो 150 प्लस जाता है, कई कई रीजन्स में 160 प्लस भी जाता है आउट ऑफ़ 200। तो इसलिए आपको यहाँ पे ये गलती नहीं करनी है कि आपने कंप्लीटली एक सेक्शन को इग्नोर कर दिया। बस हाँ, लेकिन आप ये कर सकते हो कि अगर जैसे सपोज चार टोटल अलग अलग सेक्शंस है तो दो सेक्शन को आप बहुत स्ट्रांग अपना बना लो, जैसे कि रीजनिंग एंड मैथ्स को आप इतना स्ट्रांग बना लो कि उससे जो भी क्वेश्चन पूछा जाएगा मैं उसे सॉल्व कर लूँगा, उसका आंसर कर दूँगा। आ, मतलब 50 में 50 आउट ऑफ़ 50 मैं 50 क्वेश्चन सॉल्व कर लूँगा। और बाकी जो दो सेक्शंस बचता है, जैसे कि इंग्लिश हो गया, रीजनिंग एंड जीएस का सेक्शन हो गया, तो वहाँ पे उसमें आप ये रखो कि ठीक है आउट ऑफ़ 50 मुझे टारगेट रखना है कि 35 मुझे इसमें करके आना है, सॉल्व करके आना है। 15 का आप मार्जिन रख रहे हो कि 15 क्वेश्चन में से नहीं भी हो पाता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि तब भी आपका सिलेक्शन 100% हो जाएगा। तो ये चीज आप कर सकते हो, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है कि एक एक सेक्शन को आप कंप्लीटली इग्नोर कर दो, कंप्लीटली छोड़ दो, ठीक है। अब लास्ट में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि अभी तक मैंने जो चीजें आपको बताई है, ये आपको ऐसा नहीं है कि आप इसे इंप्लीमेंट करो केवल एग्जाम के दिन पे, इसे आपको जितने भी मॉक टेस्ट आप दोगे, जैसे कि मैंने आपको हमेशा बताया है कि ESIC UDC के एग्जाम को क्लियर करने के लिए बस एक ही सीक्रेट है कि आपको हर दिन मॉक टेस्ट देना है, मैक्सिमम प्रैक्टिस करनी है। तो जब भी आप मॉक टेस्ट दोगे आपको ये टाइमिंग वाली जो चीज है ये आपको इंप्लीमेंट करना है। टाइम आप अपने अकॉर्डिंग बना लेना कि जैसे कि हो सकता है कि आपका अगर रीजनिंग स्ट्रांग होगा तो आप 15 मिनट्स में 25 क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हो, तो आपको 15 मिनट्स टाइम रखना है। तो वैसे करके हर सेक्शन के लिए आप अपनी टाइम सेट कर लो एंड फिर उसी टाइमिंग को फिक्स करके हर एग्जाम में हर जो मॉक टेस्ट आप दोगे, डेली जो मॉक टेस्ट दोगे उसमें आपको इंप्लीमेंट करना है, तभी जाके आपको फाइनल जो एग्जाम होगा उसमें आपको बहुत फायदा इसका मिलेगा। तो तैयारी करते रहो, प्रिपरेशन करते रहो, ऑल द बेस्ट.